हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? मैं Gurmej sir Daksh academy Ladwa YouTube channel में आपका स्वागत करता हूं। बच्चों आज हम class 10 NCERT book quadratic equation का चैप्टर नंबर 4, उसमें से 4.2 एक्सरसाइज के क्वेश्चन नंबर 3, 4, 5, 6 करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये क्लास 10 से बच्चों आपके पास NCERT बुक एक्सरसाइज 4.2 से क्वेश्चन नंबर 3 है। बच्चों देखिएगा ज़रा ध्यान से इस क्वेश्चन को। Find two numbers whose sum is 27 and product is 182। यानी कि आपको ऐसे दो नंबर चाहिए जिनको ऐड करने से 27 आना चाहिए और जब आप उनको मल्टीप्लाई करें तो 182 आपके पास आना चाहिए। तो बच्चों इसको कई बार क्या करते हैं स्टूडेंट, एक्स अलग से मानते हैं एक नंबर को, दूसरे को वाई मानते हैं, तो थोड़ा लेंथी हो जाता है वो क्वेश्चन। हमें एक सिंगल वेरिएबल में ही रखेंगे इसको, एक्स, एक्स में ही रखेंगे। कैसे होगा देखिएगा। सो हम क्या करते हैं बच्चों, let one number is x, okay. तो जो जो सेकंड नंबर होगा वो हम क्या लेंगे यहाँ पे देखिएगा। अब सेकंड नंबर y भी आप एज्यूम कर सकते हो, लेकिन आप देखिएगा ये आपके पास सम दिया गया है, तो ये सम ऑफ टू नंबर्स है। तो अगर आपके पास एक नंबर x है तो सेकंड जो नंबर होगा वो 27 माइनस में x आप ले सकते हो। इससे आपके लिए बहुत ईजी हो जाएगा। आगे क्या दिया गया बच्चों आपके पास, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन इन दोनों नंबर्स की जो प्रोडक्ट है आपके पास, वो प्रोडक्ट आपको दी गई है 182, ओके। तो आप क्या करेंगे, इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो यहाँ से बच्चों क्या आ जाएगा 27x माइनस में एक्स स्क्वायर, और आप इस 182 को भी लेफ्ट हैंड साइड में ट्रांसफ़र कर दोगे तो माइनस के 182 हो जाएगा। तो यहाँ से बच्चों इसको जब आप स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखते हो तो माइनस एक्स स्क्वायर प्लस में 27x और माइनस में 182। फैक्टराइजेशन से पहले स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना मत भूलिएगा। माइनस वन से आप इसको मल्टीप्लाई कर सकते हो तो इसके सारे साइन बच्चों चेंज हो जाएंगे। This is the important point, ध्यान से देख लो जरा, ओके। थोड़ा सा इजी हो जाता है हमारे लिए। अब ये आप सीख चुके हो स्प्लिटिंग मिडिल टर्म में कैसे हम फैक्टराइजेशन करते हैं। आपको एक वीडियो नज़र आ रही होगी, आप इसको ज़रूर देखें। इस वीडियो में हमने कंप्लीट कंसेप्ट आपको क्लियर कराया हुआ है कैसे हम मिडिल टर्म को ब्रेक करके फैक्टराइजेशन करते हैं। ये एक सिंगल वीडियो आपका कंप्लीट सोल्यूशन प्रोवाइड करवाती है, तो अगर आपने इसको नहीं देखा तो आप इसको ज़रूर पहले देख लें। देखिएगा यहाँ पे हमारे पास बच्चों टू नंबर्स हमें इस तरह के चाहिएंगे जिनको प्लस करने से आपके पास माइनस ट्वेंटी सेवन आता हो और जिनको मल्टीप्लाई करने से आपके पास वन एटी टू आता हो। अब यहाँ देखिए प्लस का है तो दोनों नंबर आपके प्लस होंगे या माइनस, क्योंकि बच्चों यहाँ माइनस आया हुआ है तो दोनों नंबर आपके पास क्या होंगे, माइनस। तो जब आप इसको मल्टीप्लाई करते हो तो 14 और 13 ये दो नंबर आपके पास ऐसे होंगे जिनको मल्टीप्लाई करने से आपके पास 182 और जब आप इनको ऐड करते हो तो आपके पास कितना आ जाएगा, माइनस ट्वेंटी सेवन। लेकिन माइनस है तो इसलिए ये भी माइनस होगा और ये भी माइनस होगा। तो बच्चों यहाँ से क्या आएगा, एक्स स्क्वायर माइनस में फोर्टीन एक्स माइनस के थर्टीन एक्स और प्लस में one eighty two equal to zero. तो आप इन दोनों टर्म में से सबसे पहले एक्स को कॉमन करेंगे यहाँ से, ओके, माइनस में थर्टीन कॉमन लोगे तो माइनस कॉमन है तो अंदर के साइन चेंज होंगे। तो यहाँ पे आपके पास कितना आ जाएगा बच्चों, x माइनस में फोर्टीन होगा। ये ब्रैकेट और ये ब्रैकेट दोनों की दोनों कैसी है बच्चों, सेम है। इसका मतलब यहाँ तक क्वेश्चन हमारा बिल्कुल ओके है। अब हम आगे देखते हैं, x माइनस में फोर्टीन पूरी ब्रैकेट कॉमन, फिर बचा क्या बचा आपके पास, x माइनस में थर्टीन इक्वल टू जीरो। ओके, तो यहाँ से देखिएगा आइदर x माइनस में फोर्टीन इक्वल टू जीरो और x माइनस में थर्टीन इक्वल टू जीरो। तो यहाँ से x की वैल्यू कितनी आ जाएगी बच्चों, फोर्टीन आ जाएगी, और x की वैल्यू यहाँ से कितनी आ जाएगी, थर्टीन आ जाएगी। अभी देखिएगा ये हमारे पास बच्चों x की वैल्यू आई है, यानी कि वन नंबर हमारे पास आया है बच्चों आपके पास x फोर्टीन है। तो जब ये फोर्टीन होगा तो जो सेकंड नंबर बच्चों हमारे पास होगा वो क्या होगा, यस ट्वेंटी सेवन माइनस में फोर्टीन, यानी कि कितना हो जाएगा बच्चों, थर्टीन होगा। तो ये दोनों नंबर हमारे पास आ गए, लेकिन x की एक वैल्यू हमारे पास और है, तो अगर हम उस वैल्यू को यूज करते हैं तो वन नंबर इज़ थर्टीन, तो जो सेकंड नंबर आपके पास आएगा बच्चों वो क्या होगा, यस ट्वेंटी सेवन माइनस में थर्टीन, फोर्टीन आ जाएगा। तो इस तरह से जो आपके पास आंसर आएगा वो थर्टीन और फोर्टीन, यानी कि अगर एक नंबर थर्टीन तो दूसरा फोर्टीन, और अगर एक फोर्टीन है तो दूसरा थर्टीन। तो इस तरह से आपके पास यहाँ पे वैल्यू आई thirteen and fourteen, that is your answer. I hope clear हो गया होगा आपको। देखिएगा बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर आपके पास, फाइंड टू कंसेक्यूटिव पॉजिटिव, ये बात ध्यान रखिएगा, positive integers sum of whose square is three sixty five. पहले तो बच्चों आप स्टेटमेंट को अच्छे से समझ लीजिएगा। यहाँ पे हमारे पास टू नंबर्स दिए गए हैं और कैसे नंबर हैं, कंसेक्यूटिव, यानी कि एक के बाद दूसरा आएगा, और क्योंकि ये पॉजिटिव इंटीजर्स हैं तो हम पॉजिटिव साइड के इंटीजर्स की बात करेंगे। यहाँ पे हम लेते हैं, अज्यूम करते हैं let two consecutive positive integers are, एक हमारे पास x हो जाएगा और दूसरा बच्चों हमारे पास हो जाएगा x प्लस में वन। अब हमें क्या दिया गया है, sum of whose square is three sixty five, यानी कि इन दोनों का जो हम बच्चों स्क्वायर करेंगे फिर हम उन दोनों को प्लस करेंगे तो वो कंडीशन आएगा अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमें क्या कंडीशन दी गई है बच्चों, पहले नंबर का भी स्क्वायर करते हैं हम, दूसरे नंबर का भी स्क्वायर करते हैं हम, और इसके वैल्यू रखते हैं बच्चों 365 के इक्वल। ओके, तो यहाँ से बच्चों देखिएगा क्या आएगा, एक्स स्क्वायर, यहाँ पे ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला है, तो यहाँ से बच्चों क्या होगा, A square plus B square plus two into A into one equal to three sixty five. X square plus x square बच्चों कितना हो जाएगा, टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा, प्लस में वन है, प्लस में टू एक्स और माइनस में three six five equal to zero आएगा। तो यहाँ से बच्चों होगा आपके पास टू एक्स स्क्वायर प्लस में टू एक्स होगा, और यहाँ पे आप माइनस करते हो तो थ्री सिक्स फोर ये आएगा आपके पास। टू से आप इसको डिवाइड करेंगे तो आपके पास हो जाएगा बच्चों माइनस में one eighty two. Okay, x square plus x minus में वन एटी टू। तो ये क्वेश्चन नंबर जो आपके पास थ्री किया था हमने उसी तरह से, लेकिन थोड़े से चेंज के साथ है। तो यहाँ पे देखिएगा हमें इसको बच्चों टू नंबर्स में ब्रेक करना है, मिडिल टर्म को मल्टीप्लाई करने से हमारे पास माइनस के वन एटी टू आना चाहिए। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि वो नंबर्स कौन कौन से हो सकते हैं। जब हम प्लस करें तो बच्चों वन आए हमारे पास, और जब मल्टीप्लाई करें उन नंबर्स को तो माइनस के वन एटी टू आए। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे बच्चों हमारे पास ये फोर्टीन और थर्टीन, क्योंकि ये यहाँ पे क्या है बच्चों माइनस है, इसका मतलब है कि एक नंबर हमारा प्लस का होगा और एक नंबर हमारे पास जो होगा वो फैक्टर माइनस का होगा, एक प्लस का और एक माइनस का। यहाँ पे क्या बच्चों प्लस है, तो इसका मतलब जो लार्जर नंबर है वो आपके पास प्लस आएगा, जो स्मॉलर है वो आपके पास माइनस आएगा। तो जब आप इसके फैक्टर्स करते हो तो एक्स स्क्वायर प्लस में फोर्टीन एक्स माइनस के थर्टीन एक्स और माइनस के one eighty two equal to zero. X common लोगे आप फर्स्ट टू, टू टर्म में से तो एक्स प्लस फोर्टीन, इसमें से थर्टीन कॉमन लोगे तो x plus fourteen equal to zero, और यहाँ से फिर आपके पास वो ब्रैकेट आपके पास इस तरह से कॉमन आएगी बच्चों, और यहाँ पे क्या हो जाएगा एक्स माइनस में थर्टीन और इक्वल टू जीरो आ जाएगा। ठीक है, तो जब आप इसको ब्रैकेट को इक्वल टू जीरो करते हो और यहाँ से इस ब्रैकेट को इक्वल टू जीरो करते हो तो यहाँ से बच्चों x की वैल्यू आएगी आपके पास माइनस के फोर्टीन और x की वैल्यू यहाँ से आएगी बच्चों प्लस के थर्टीन। अब देखिएगा ये वैल्यू तो आप क्या करोगे बच्चों यहाँ से रिजेक्ट कर दोगे इस वैल्यू को। तो क्यों वैल्यू रिजेक्ट होगी ध्यान से देखिएगा, क्योंकि आपको दिया क्या गया था पॉजिटिव इंटीजर्स, तो ये पॉजिटिव नहीं है, इसलिए इस वैल्यू को बच्चों आप क्या करोगे यहाँ से रिजेक्ट कर दोगे। ओके, रिजेक्टेड। तो आपके पास वैल्यू क्या आएगी यहाँ से X is equal to thirteen. तो एक नंबर बच्चों आपके पास थर्टीन है, तो दूसरा नंबर क्या आएगा आपके पास, यस एक्स प्लस में वन कितना होगा, थर्टीन प्लस में वन यानी कि फोर्टीन आ जाएंगे। तो आंसर आपके पास आएगा बच्चों thirteen and fourteen. I hope ये क्लियर होगा। तो बच्चों आपको फैक्टराइजेशन अच्छे से आ गई तो समझ लो ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ईजी हो जाएंगे। देखिए बच्चों क्वेश्चन नंबर फाइव आपके सामने है। The altitude of a right triangle is seven centimetre less than its base. Okay, if the hypotenuse is thirteen centimeter, find the other two sides. तो बच्चों जो आपके पास राइट एंगल ट्रायंगल होती है वो इस शेप में होती है। यहाँ पे आपको क्या कहा गया है कि जो बेस है बच्चों आपके पास, उससे जो हमारे पास ये एल्टीट्यूड है वो सेवन लेस है और जो हाइपोटेन्यूज है वो आपके पास थर्टीन। तो हमने एक इसकी पिक्चर यहाँ पे तैयार की है, तो आप यहाँ से समझ लीजिएगा। अब देखिए हम क्या कहते हैं, let let the base let the base x centimetre. Okay, तो एल्टीट्यूड क्या होगा बच्चों इसका, आपको दिया गया है कि जो एल्टीट्यूड है वो सेवन लेस है, इसे बेस से सेवन लेस कर दिया हमने। तो जो हाइपोटेन्यूज है बच्चों आपके पास वो दिया गया है थर्टीन सेंटीमीटर। अब हम यहाँ पे पाइथागोरस यूज करते हैं बच्चों। Okay, using Pythagoras theorem, clear है, using Pythagoras theorem. Pythagoras theorem क्या है बच्चों, square of base plus square of perpendicular और altitude will be equal to square of hypotenuse. तो यहाँ पे जब हम इसको ओपन करते हैं तो एक्स स्क्वायर प्लस में ये ए माइनस बी का होल स्क्वायर है बच्चों, तो a square plus b square minus में two a and b will be equal to one six nine. तो यहाँ से एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर को जब आप प्लस करते हो तो टू एक्स स्क्वायर आपके पास आएगा। यहाँ कई बार बच्चे मिस्टेक कर देते, फोर्टीन मत लिखिएगा, यहाँ पे आएगा बच्चों आपके पास फोर्टी नाइन माइनस में फोर्टीन एक्स, और आप इधर से जो वन सिक्सटी नाइन है उसको भी आप लेफ्ट हैंड साइड में ट्रांसफ़र कर दोगे। तो बच्चों यहाँ से क्या है आपके पास टू एक्स स्क्वायर माइनस के फोर्टीन एक्स और माइनस के वन ट्वेंटी। अब फिर से आपको फैक्टराइजेशन करने से पहले इसको हम सिंपल कर लेते हैं, पहले हम टू से डिवाइड कर देते हैं इसको। तो क्या आएगा एक्स स्क्वायर माइनस में सेवन एक्स माइनस में सिक्सटी इक्वल टू जीरो। तो फैक्टराइजेशन जब बच्चों आप इसकी करते हैं तो आपको उसी तरीके से टू नंबर्स फाइंड आउट करोगे। तो अब की बार आपके पास जो नंबर आएंगे बच्चों वो आएंगे ट्वेल्व और फाइव। मिडल टर्म को ब्रेक किया हमने ट्वेल्व और फाइव, ये प्लस होगा और ये माइनस होगा आपके पास, माइनस के sixty will be equal to zero. तो x कॉमन आएगा यहाँ से x माइनस में ट्वेल्व, यहाँ से फाइव कॉमन होगा तो x माइनस में ट्वेल्व यहाँ पे आ जाएगा इस ब्रैकेट में इक्वल टू जीरो। तो बच्चों यहाँ से क्या होगा x माइनस में ट्वेल्व और x प्लस में फाइव इक्वल टू जीरो। क्या आएगा, x माइनस में twelve will be equal to zero और x प्लस में five will be equal to zero. तो यहाँ से x की वैल्यू बच्चों आपके पास ट्वेल्व आएगी और x की वैल्यू क्या आएगी बच्चों यहाँ पे माइनस फाइव। अब जो माइनस फाइव है बच्चों वो आपके पास रिजेक्टेड हो जाएगी। वैल्यू क्यों हो जाएगी? क्योंकि जो आपके पास लेंथ होती है वो कभी भी माइनस में नहीं होती, तो इसको हम रिजेक्ट करेंगे। तो x की वैल्यू बच्चों क्या आई हमारे पास यहाँ पे ट्वेल्व आई और x को हमने क्या अज्यूम किया हुआ था बच्चों यहाँ पे बेस। ओके, तो बेस जो है हमारे पास बच्चों वो कितना आया ट्वेल्व सेंटीमीटर, और जो एल्टीट्यूड है बच्चों वो आपके पास क्या आएगा यहाँ से देखिएगा x माइनस में सेवन यानी कि ट्वेल्व माइनस में सेवन इक्वल टू फाइव सेंटीमीटर। तो ये आपके पास टू अदर साइड्स आ गई हमारे पास। तो बच्चों क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके सामने स्क्रीन पर है, काफ़ी लेंथी क्वेश्चन है, समझ लीजिएगा इसको ज़रा ध्यान से। तो बच्चों सबसे पहले हम क्या करेंगे इसमें, let the number of article articles produced, ये आपको क्या कह रहे हैं कि एक पर्टिकुलर डे पे जो आर्टिकल प्रोड्यूस्ड होती हैं वो हमने एज्यूम किया x. Okay, so cost of each article क्या दिए गए बच्चों आपके पास, कॉस्ट ऑफ ईच आर्टिकल क्या दे रखा है आपके पास, वो ये कहते हैं जो हमारे पास उस दिन पर्टिकुलर डे पे जितने भी आर्टिकल्स प्रोड्यूस्ड हुए हैं उसका हम ट्वाइस करें और उसमें थ्री प्लस कर दें तो ये हमारे पास कॉस्ट आ जाएगी बच्चों, और ये आएगी रुपीज़ के अंदर। ओके, तो यहाँ पे देखिए कॉस्ट ऑफ ईच आर्टिकल हमारे पास ये आया है और उस दिन टोटल नंबर ऑफ आर्टिकल्स जो प्रोड्यूस्ड हैं वो हमारे पास एक्स हैं। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या होगा बच्चों, जो हमारे पास टोटल कॉस्ट दे रखी है वो कॉस्ट हमारे पास दी दी गई है बच्चों नाइन्टी रुपीज़, यानी कि हम क्या करेंगे बच्चों कि इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो वो किसके इक्वल होगी बच्चों हमारे पास नाइन्टी के इक्वल होगी। अब हम इसको सिंपल वे में एक्सप्लेन करते हैं। तो यहाँ से क्या आएगा two x square three x और माइनस में बच्चों आपके पास आ जाएगा नाइन्टी। क्लियर है बच्चों? अब यहाँ पे वही मिडिल टर्म को हम ब्रेक करते हैं, तो यहाँ पे देखेंगे हम टू को और नाइन्टी को जब आप मल्टीप्लाई करते हो तो दोनों को मल्टीप्लिकेशन आपके पास माइनस के वन एटी आती है, और जो मिडिल टर्म है बच्चों आपके पास उसको हमने इस तरह से ब्रेक करना है, ऐसे दो नंबर हमें चाहिए जिनको ऐड करने से हमारे पास थ्री आए। अब यहाँ देखिएगा ये माइनस में है बच्चों, तो इसका मतलब एक नंबर हमारे पास प्लस का होगा और एक नंबर हमारे पास माइनस होगा। यहाँ पे आपके पास जो रिजल्ट दोनों को ऐड करने के बाद प्लस आया हुआ है, तो इसका मतलब जो ग्रेटर नंबर है बच्चों हमारे पास वो प्लस में जाएगा और जो स्मॉलर नंबर है हमारे पास वो जाएगा बच्चों आपके पास माइनस में। क्लियर है पॉइंट? तो इसका मतलब फिफ्टीन और जब आप ट्वेल्व को मल्टीप्लाई करते हैं तो वन एट्टी आपके पास आता है। तो बच्चों यहाँ से क्या होगा, टू एक्स स्क्वेयर प्लस में फिफ्टीन एक्स माइनस के ट्वेल्व एक्स और माइनस के नाइन्टी इक्वल टू जी।
इन दोनों टर्म में से बच्चों आप x कॉमन लेंगे तो यहाँ से क्या आएगा, टू एक्स प्लस में फिफ्टीन हो जाएगा आपके पास, और माइनस में बच्चों देखिएगा यहाँ से हमारे पास सिक्स कॉमन आएगा। ओके, क्या आएगा बच्चों, सिक्स कॉमन। तो सिक्स कॉमन जब आप लोगे तो यहाँ पे टू एक्स, क्योंकि माइनस आप सिक्स का कॉमन ले रहे हो, माइनस सिक्स कॉमन ले रहे हो, तो इसका मतलब क्या आएगा बच्चों आपके पास अंदर जो साइन है नाइन्टी का वो चेंज हो जाएगा। तो सिक्स कॉमन लिया तो आपने कितना आएगा, प्लस के फिफ्टीन इक्वल टू जीरो। तो दोनों ब्रैकेट्स बच्चों हमारे पास सेम है, तो इसका मतलब टू एक्स प्लस में फिफ्टीन कॉमन आ जाएगा आपके पास, और क्या बचेगा, एक्स माइनस में सिक्स इक्वल टू जीरो। अब देखिएगा या तो ये ब्रैकेट जीरो के इक्वल होगी या फिर ये ब्रैकेट आपके पास जीरो के इक्वल होगी। तो जब आप टू एक्स प्लस में फिफ्टीन को जीरो के इक्वल रखते हो और x माइनस में सिक्स को जीरो के इक्वल रखते हो, तो इसका मतलब बच्चों आपके पास क्या आएगा, two x will be equal to minus के फिफ्टीन और x की वैल्यू क्या आएगी बच्चों, माइनस के फिफ्टीन बाई में टू, और यहाँ से बच्चों आपके पास क्या आएगा, x is equal to six. तो ये तो बच्चों आपके पास रिजेक्टेड हो जाएगी। क्यों होगी रिजेक्टेड बताइएगा, क्योंकि ये माइनस में है आपके पास। ओके, तो इसको तो हम क्या करेंगे, लेंगे नहीं यहाँ पे इस वैल्यू को, तो, तो ये तो रिजेक्टेड है क्योंकि माइनस में दे रखी है। अब जो आर्टिकल है प्रोड्यूस्ड हमारे पास वो कभी भी माइनस में नहीं हो सकते। तो जो नंबर ऑफ आर्टिकल्स हैं बच्चों वो तो आए आपके पास एक्स। तो कॉस्ट देखिएगा क्या है, कॉस्ट ऑफ ईच आर्टिकल, तो वो वैल्यू आपको यहाँ से फाइंड आउट करनी पड़ेगी। तो एक्स की वैल्यू जब आप इसमें पुट करते हो तो बच्चों ये आता है फिफ्टीन रुपीज़। ओके, तो ये वैल्यू आपके पास कितनी आई है, फिफ्टीन रुपीज़। सो बच्चों नंबर ऑफ आर्टिकल्स आपके पास आए हैं सिक्स और कॉस्ट ऑफ ईच आर्टिकल आपके पास आई है फिफ्टीन। आई होप बच्चों आज की क्लास आपको बहुत अच्छी लगी होगी, आपके कंसेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर हुए होंगे। सो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thanks for watching.